नमस्कार, जय श्री राम, जय माता की मित्रों, और कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी शक्तिशाली sadhna बताने जा रहा हूं जो लोग सात्विक sadhna करना चाहते हैं, सात्विक शक्ति को प्राप्त करना चाहते हैं, उनके लिए मेरा आज का ये video बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और ये ऐसी शक्ति है मित्रों, अगर आप इस शक्ति को दिन प्रतिदिन पंद्रह पंद्रह मिनट का टाइम दे दें तो ये शक्ति आपको जीवन भर के लिए प्राप्त हो जाएगी और आपकी सभी समस्याओं का अंत कर देगी। जी हाँ मित्रों, और इस sadhna का सबसे बड़ा रहस्य ये है कि ये शक्ति आपको साक्षात दर्शन दे करके आपको प्राप्त होगी। और इसकी खासियत ये है कि इस sadhna को आप अपने घर बैठ करके कर सकते हैं। ना आपको कहीं जंगल जाना है, ना कहीं शमशान जाना है और ना ही आपको किसी मंदिर में जाना है। आप इस sadhna को घर बैठे कर सकते हैं। मित्रों, इस शक्ति की sadhna लंका में लंकापति रावण और मेघनाथ किया करते थे। इस शक्ति को उन्होंने अपने बस में कर रखा था। जो कहते थे कि रावण के जो काल था वो पाटी से बंधा हुआ था। मित्रों, वो जो शक्ति थी जो रावण ने और मेघनाथ ने प्राप्त की थी, वो उस पाटी में बांध करके उस शक्ति को रखते थे। इसीलिए लोग कहते थे कि रावण का काल पाटी से बंधा हुआ था। मित्रों, आज वही शक्ति आप भी प्राप्त कर सकते हैं। ये बहुत ही शक्तिशाली शक्ति है। अगर आपने कोशिश की और इस शक्ति को प्राप्त कर लिया तो मित्रों आपके भंडार भर जाएंगे, आपकी सभी परेशानियां क्षण मात्र में खत्म हो जाएगी। इसकी संपूर्ण जानकारी के लिए इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें, जिससे हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, जिससे कि इस वीडियो का लाभ वो भी प्राप्त कर सकें। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस शक्ति को प्राप्त करने के लिए, इस sadhna को करने के लिए आपको एक कलश स्थापित करना पड़ेगा। कलश आप सब लोग जानते होंगे, जहां कहीं भी कथा भागवतें होती हैं वहां पर कलश स्थापित किए जाते हैं। घर में भी अगर हम सत्यनारायण की कथा वगैरह कराते हैं तो कलश स्थापित कराते हैं नहीं मित्रों, उसी कलश के द्वारा आप इस शक्ति को प्राप्त कर सकते हैं। आप जहां भी इस sadhna को करना चाहते हैं, किसी एकांत कमरे का आपको चयन करना पड़ेगा, जहां पर आपके सिवा कोई अंदर प्रवेश ना करे, उस कमरे के अंदर आवागमन न हो।
सब कुछ उसी के अंदर करना है। आपको साधना की शुरुआत से और जब तक साधना का एंड ना हो जाए तब तक आपको वहां से कहीं निकलना ही नहीं है। मित्रों, ये बहुत ही शक्तिशाली साधना है। एक कलश के द्वारा आप इस शक्ति को प्राप्त कर सकते हैं। कलश आपको दक्षिण दिशा की तरफ स्थापित करना है। आपको दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके बैठना है। आपको इसमें सफेद कपड़े का आसन चाहिए। कलश को तैयार करने के लिए आपको दूर्वा घास उस कलश में पहले गंगा जल भर लें और गंगा जल भरने के बाद उसमें दूर्वा घास डाल दें, एक हल्दी की गांठ डाल दें और थोड़ी सी केसर डाल दें और उसमें चमेली का तेल की पांच बूंदें उसी में डाल दें। मित्रों, अब उसके ऊपर ढक्कन लगा दें। उस कलश के ऊपर आपको सफेद वस्त्र बिछा देना है, ऊपर से उड़ा देना है। आपको कलश स्थापित करने से पहले जमीन पर आटे से चौक पूर लेना है। थोड़ा ध्यान देना है मित्रों, ये साधना बहुत ही अद्भुत है। तो चौक पूरने के बाद में उस कलश को स्थापित कर दें। अब आप दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके एक मंत्र का रुद्राक्ष की माला से जाप करें। मंत्र बहुत शक्तिशाली है। मंत्र में बोलने में कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। मित्रों, जहां पर मंत्र में बोलने में गड़बड़ हो जाती है वहां पर मंत्र विफल हो जाता है, आपको उस मंत्र का कोई फल नहीं मिलता है। मंत्र आपको सिर्फ एक माला ही करनी है। आपको मात्र पंद्रह बीस मिनट का टाइम देना है इस साधना में, और आप देखेंगे तो मित्रों वो शक्ति रात्रि के बारह बजे प्रतिदिन आपके घर में पहरा लगाने आएगी। अगर आप चाहें तो उस शक्ति को जाग करके रात में उसे अपनी आंखों से देख सकते हैं। जी हाँ मित्रों, उस कलश के पास में डेली पहरा लगाने आएगी। ये मेरा दावा है, ये मेरा खुद का प्रैक्टिकल की हुई साधना है। अगर इस विधि के अनुसार आपको शक्ति प्राप्त न हो तो मैं सौ परसेंट गारंटी लेता हूं, लेकिन किसी अच्छे गुरु या किसी अच्छे साधक से परामर्श लेकर के ही इस साधना को करें, तब इसका आपको फल प्राप्त होगा। यह शक्ति मित्रों रावण की कुल देवी है।
जिसकी मेघनाथ तन मन से सेवा करता था, तन मन से इसकी पूजा करता था, रावण भी करता था। लेकिन एक वक्त ये रावण की कुल देवी रावण से रुष्ट हो गई थी। अब ये कहानी तो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए वीडियो भी लंबा हो जाएगा, तो ये मैं किसी अगले वीडियो में फिर बताऊंगा आपको। तो ये रावण की कुल देवी है। इस शक्ति को आप अपने तरफ भी आकर्षित कर सकते हैं और उसे प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, कुल देवी चाहे वो रावण की हो या आपकी हो, कुल देवी तो कुल देवी होती है और बिना कुल देवी के सारी साधनाएं अधूरी रह जाती हैं। कि जब तक हम अपनी कुल देवी कुल देवता को साथ लेकर के नहीं चलेंगे तो किसी भी साधना में हम सफल नहीं होंगे। इसलिए हमेशा कुल देवी या देवता की साधना करके चलें, उसको मना के चलें, उसे खुश करके चलें, तो हम हर साधना में सफल हो जाएंगे। हर साधना को करने से पहले अपने गुरु के द्वारा या किसी अच्छे साधक के द्वारा अपनी दिव्य दृष्टि को ओपन जरूर करा लें। भले ही आपको उसमें कुछ दिखे ना, लेकिन जब गुरु उस दिव्य दृष्टि को ओपन करता है तो आपको उसमें साक्षात किसी के दर्शन ना हो, लेकिन एक अग्नि की ज्वाला जरूर आपको दिखाई देगी। ये मेरा सौ परसेंट का दावा है। जब आपकी दिव्य दृष्टि खुल जाती है, ओपन हो जाती है। क्योंकि मित्रों, जब तक हमें अंतरात्मा में कुछ नहीं दिखेगा, अंतर्दृष्टि में कुछ नहीं दिखेगा, तो हमें बाहर ही क्या दिख जाएगा। इसलिए अपने कुल देवी देवता दृष्टि इन सबको साथ लेकर के चलना पड़ता है। मित्रों, कलश को स्थापित करके एक बात का विशेष ध्यान रखें, आप कहीं रिश्तेदारी में नहीं जाओगे, आप किसी यार दोस्त के साथ नहीं जाओगे, ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा। किसी की बहन बेटी को अपनी बहन बेटी समझना है, साधना को साधना समझना है। साधना करते वक्त अगर आपकी पत्नी है, शादीशुदा है या पत्नियां इसको कर रही हैं, तो अपने पति के साथ कभी रोमांटिक बातें भी नहीं कर सकती। अगर पति कर रहे हैं तो वो अपनी पत्नी के साथ कभी भी रोमांटिक बातें ना करें। अगर इस साधना में आप रोमांटिक बातें करेंगे और साधना भी करेंगे तो आपको इसका फल प्राप्त नहीं होगा। और इस तरीके से तो आप कोई भी साधना कर लो, आपको किसी साधना में सफलता नहीं मिलेगी। आपको साधना करने के लिए एक अच्छा साधक बनना पड़ेगा, तभी आप किसी भी साधना में सफल हो सकते हैं और किसी भी शक्ति को प्राप्त कर सकते हैं।
मित्रों, अब आप उस मंत्र को नोट कर लो जिस मंत्र का आपको जाप करना है। मंत्र है, गढ़ लंका में बैठी देवी पल पल की खबर बताए, मेघनाथ पूजा करे, कुमकुम श्वेत ध्वजा फहराए, जाग जाग nikumbla देवी सदा करे सहाय, मेघनाथ की हाक पड़े जो मेरे पास ना आए। शब्द सांचा पिंड कांचा, फुरो मंत्र ईश्वर वाचा, मेरे गुरु का शब्द है सांचा। मित्रों, आप इस मंत्र को एक माला रुद्राक्ष की जाप करें, यानी 108 बार जाप करें। यह साधना आपको रात्रि के 11 बजे के बाद करनी है और 11 बजे से लेकर के 15-20 मिनट आपको टाइम देना है, मात्र एक माला जाप करना है। और उसके बाद में 12 से 1 बजे के बीच यह शक्ति nikumbla देवी आपके कलश के आसपास पहरा लगाने जरूर आएगी। आप इसे अपनी आंखों से देख सकते हैं। मित्रों, इस साधना में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी को हम रोक के चल रहे हैं, जिसकी जानकारी जो साधक अपने गुरु से दीक्षित होगा या किसी अच्छे साधक के संपर्क में होगा, उसको हम व्हाट्सएप के जरिए से या कॉलिंग के जरिए से बता सकते हैं। क्योंकि मित्रों, ये थोड़ी सी खतरनाक भी है। अगर आपने इसमें थोड़ी सी लापरवाही कर दी तो आपका सत्यानाश हो जाएगा। समझ लो आपकी साधना सफल होगी वो तो नहीं होगी, लेकिन आपके जीवन को खतरा हो सकता है। इसलिए इसकी संपूर्ण जानकारी के लिए आप हमें व्हाट्सएप करें या कॉल करें। और मित्रों, हमारे जो साधक हमसे मिलना चाहते हैं, जो लगातार कॉल आ रही हैं कि गुरुजी हम आपसे मिलना चाहते हैं, तो हम अभी 5 तारीख से लेकर के 10 तारीख तक पल्ला गांव दिल्ली आश्रम पर मिलेंगे। जो भी लोग मिलना चाहते हैं वो वहां पर आ सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं। जो दिल्ली की तरफ से जाने वाले लोग हैं, दिल्ली से करनाल वाले रोड पर बख्तावरपुर के पास पल्ला गांव यमुना घाट नंबर 4 पर आश्रम बना हुआ है। आप वहां आ सकते हैं और वहां आकर के साधना करनी है तो साधना भी कर सकते हैं और बात करनी है तो वहां आकर के बात भी कर सकते हैं। जो लोग हरियाणा और पंजाब की तरफ से आने वाले हैं उनको नरेला के पास में पड़ेगा, तो वहां बख्तावरपुर, अलीपुर उधर साइड में ही पड़ता है, तो उसी क्षेत्र में ये पल्ला गांव पड़ता है।
और जो दिल्ली से जाने वाले लोग हैं उनके लिए दिल्ली से 125 नंबर बस मिलेगी, जिसमें बैठ करके आप वहाँ पहुँच सकते हैं। वो पल्ला गांव उतारेगी और पल्ला गांव से थोड़ी सी दूरी पर यमुना घाट नंबर चार है, वहाँ पर आश्रम बना हुआ है, वहाँ आइए, आप सभी का स्वागत है। तो मित्रों, मैं आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।